कि अभी हम लोग नेक्स लेक्चर में स्टेडी करने वाले हैं वर्क एन एनरजी इस टॉपिक के अंदर में या इस टेप्टर के अंदर में वर्क ड़न इन टर्म्स ऑफ एंगल थीटा थीटा क्या चीज होती है पहली बात बतायता हूँ कि यह मेरे पास में कोई भी अगर यह दो आर्म्स एंगल बनाते है तो उस एंगल को हम लोग कहते है थीटा एंड इसका लेटिन में सिम्बॉल इस तरीके से होता है बस एक बड़े से ओ को या फिर जीरो को उपर से आप लोग कट कर दीजिए यह हमें क्यों समझना जरूरी है इसका रीजन मैं आपको बता दू मान लेते हैं के मेरे पास में यह कोई अबजेक्ट है और यह अबजेक्ट मैंने आप रखा हुआ एक चौक का बॉक्स है अब इस चौक के बॉक्स को मुझे डिस्प्लेस करना है आप जानते हो कि वर्क ड़न होने के लिए जरूरी है फोर्स एंड डिस्प्लेस्मेंड मैं वर्क डन इस इकोल सुवाट प्रोड़क्ट ऑफ पोर्स एंड डिस्प्लेस्मेंड तो मैं इसको एक फोर्स लगाओंगा किसी एक पॉर्टिक्लर डिरेक्शन में लाइक दिस बराबर है तब ही चलके यह अबजेक्ट आगी जाने वाला है लेकिन यह इसका डिरेक्शन पॉर्ट पुल करूँ और ऐसा भी हो सकता है कि डिस्प्लेस्मेंड डिस्काइज डिरेक्शन में और फोर्स सपोस्स अगर मैं अपोसी डिरेक्शन में लगा रहा हूं तो ऐसे कंडिशन में थीटा याने के एंगल कौन से बनेंगे उसके एक्कॉर्डिंग को वर्क डन यह ट्रिग्नॉमेट्रिक रेश्यो और ट्रिग्नॉमेट्रिक रेश्यो अब यह 10 स्टेंडर में और 9 स्टेंडर में हम लोग को स्टेडी करना है जोमेट्री इस सब्जेट में या फिर मैस्टू में तो ट्रिग्नॉमेट्रिक रेश्यो क्या होता है बहुत शॉट में अभी आ इनकी वाल्यू फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास में रिक्वाइड होता है एक ट्राइंगल और मोस्ट प्रबैबली फॉर इजी अंडरस्टेंडिंग वी विल कंसीडर और राइट एंगल ट्राइंगल राइट एंगल क्या होता है जिसमें एक एंगल 90 डिगरी का होत है इसन्ट इट और यह 90 डिगरी छोड़कर यह जो तो हमारे पास में बचे हुए यह दोनों एंगल में से किसी एक को अगर मैं कंसेडर कर देता हूं ठीटा तो इसके अपोजिट में ठीटा के अपोजिट में जो परपेंडिकुलर हमारे पास में होता है जो लाइन हमारे अपोजिट में नहीं इसके 90 के पोजिट में ओल्वेस वो साइड क्या होती है हाइपोटेमियस तो यह आप लोग को ध्यांग में रखना है इसके उपर बेज ना हम इसकी वाल्यू निकालने वाले अब यह वाल्यू कैसे निकालने वाले देख लो समझायता हूं इसके ब्लाक हेर थूँ प्रॉपर ब्रशें यह सिस्ट आपको सेंटेस याद करना है काफी आजान हो जाता है एस का मतलब हो गया साइन सी का मतलब हो गया पॉस और टी का मतलब हो गया It is a tan means s forward sin है लिए लिख देता हूं में sin theta फिर c का मतलब हमारे पास में हो गया कई टी दै c का मतलब हमारे पास में हो गया यह पर tan-theta इसलिट अब s के आगे क्या लिखा है p & h तो यहां लिखेंगे P upon H C के आगे क्या है हमारे पास में BH तो यहां लिखेंगे हम लोग B upon H T के आगे क्या है P upon B So we will write here P upon B तो यह हमारे values निकालने के लिए काफी आसान हो जाता है So P nothing but perpendicular H nothing but hypotenious B यहां पर होता है base जो कि हमने आपे लिखा हुआ है आपको नजर आ रहा होगा BH हमारे पास में होता है hypotenious P again perpendicular और यह हो गया हमारे पास में base तो इस तरीके से perpendicular base और hypotenious को हमने यहां पर लिख लिए है तो अगर मैं इस triangle को नाम देता हूँ say A, B and C where C is angle theta C जो है हमारे पास में theta है और angle B जो है it is what 90 degree in such case आपका sine theta क्या हो जाएगा sine क्या हमारे पास है perpendicular upon hypotenious what is perpendicular it is what A, B तो यहां पर आपके पास हो जाएगा A, B upon hypotenious क्या है हमारे पास A, C यह हो गया A, C is equals to फिर हमारे पास में क्या आता है आपकास theta cost क्या होता है हमारे पास में देखिए base upon hypotenious यहाँ base है और यह hypotenious base क्या हमारे पास B, C here you will get B, C और hypotenious same हमारे पास that is what A, C and the last perpendicular 10 theta के लिए perpendicular क्या है A, B और base क्या है यहाँ पर B, C अगर हमारे पास में sides की value अगर होंगी यहाँ पर suppose 5, 6, 7 something like that तो उस तरीके से हमको नो value upon में मिलेगी और इसी को हम लोग कहते है ratio इसी हम को कहते है trigonometric ratio यह क्यों किया है इस टीस को समझाने के लिए एक चोटा सा example हम लोग ले लेंगे कि मेरे पास में कोई एक object है any object और इस object को हमें displace करना है इस direction में as for displacement अब displace करना है तो मुझे overall जो force लगाना पड़ेगा और force क्या हो जाएगा F ठोड़ा side में लिख देता हूँ overall force क्या हो जाएगा F तो force मुझको यहाँ पे लगाना है लेकिन यह force मैं इसी direction में लगा रहा हूँ क्या हो सकता है मैं vertical direction में लगाऊँगा या फिर मैं लगा सकता हूँ इसकी opposite direction ले तो चलिए मान लेते हैं कि मैंने जो force लगाया है वो कुछ इस तरीके से लगाया है इस में displacement करना है इस direction में और यह है मेरा इस direction में लगाया हूँआ force तो यह हो गया force और इसको मैं यहाँ joint कर देता हूँ तो मिल जाएगा perpendicular और फिर हाल यह जो है इस direction में लगने वाला force इसको मने consider कर लिया F1 तो चलिए यह इसको ले लेते हैं लोग A, B और यह C यहाँ पर C पर आपका बना हुआ थीटा और B पर हमारा बना हुआ 90 डिगरी तो हम यहाँ पर लेते हैं cos theta क्या लेंगे cos theta cos theta हमारे पास में क्या हो जाएगा भी यह cos theta हमारे पास में हो जाएगा क्या होता है cos theta base upon hypotenuse इसमें base क्या है सबसे पहले 90 डिगरी के opposite वाला हमारे पास में hypotenuse theta के opposite वाला theta के opposite वाला क्या होता है perpendicular प्र लिकेंगे हम लोग perpendicular और क्या बचा हुआ हमारे पास में भी यह remaining is what your base so what is cos theta, cos theta अबता है base upon hypotenious so base upon hypotenious is equals to, क्या है आपके पास में? base क्या है? it is bc है na, bc क्या हमारे पास में base upon hypotenious क्या हमारे पास में? ac so yoo hao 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 F, therefore हमारे पास formula क्या होता है अच्छा पहले इसको rearrange कर लेते हैं अभी इस F को इधर लेके जाओ तो क्या हो जाएगा हमारे पास में W, not W F1, इधर बचेगा सिर्फ F1 is equals to, F इधर आ गया तो क्या हो जाएगा F into cos theta ये एक काम की चीज हो गई बुक में explain नहीं किया गया है इसी दिए इसको जान में रखना है also हमारा जो work done का formula होता है F is equals to what W is equals to what F into S अब मैं इस direction में force लगा रहा हूँ displacement देखिए मेरे पास ये है नजर आ रहा हूँगा आपको this is what displacement और इस displacement के लिए force के लगा हुआ F1 तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग F1 again F1 की हमारे पास में value क्या है it is F into cos theta तो हमने यहाँ पर F1 के जगा क्या लिखा है F1 के जगा F into cos theta और S means displacement as such थोड़ा सही दरीकेस लिखना है तो हम इसको लिखेंगे F into S को पहले लिखो सब मल्टिप्लिकेशन में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है cos theta यह बन गया हमारा according to the theta और angle theta formula of work यह आप तो समझ में आया सभी को अब किस डिरेक्शन में हम लोग किसी object को pull करेंगे तो हमारा walk down जिसके पहला हमने देखा था positive, negative या फिर 0 होगा तो उसकी value के साथ हम लोग यह आप explain करते है चल यह start करते है तो सबसे पहले अगर यह object हमारे पास यहाँ पर है इसका displacement करना है इस direction में this is a line showing displacement और इसी direction में देखो ठीक से green कला का चौक यहाँ पर mark कर रहा हूँ इसी direction में लगा हुआ है force तो force आपका यहाँ पर है तो आपको इतनी बात तो पता है कि proper angle चाहने के लिए आपके पास में इस परिकेसी यह दोनों arm जो है ओपर होने चाहिए अगर वो दोनों एक दुसरे के साथ arm coincide है एक दुसरे के ओपर overlap है तो angle यानि कि theta क्या हो जाएगा it is 0 right this is your first condition दूसरी बात case 2 इस direction में हमारा क्या है भी या displacement है और हम force लगा रहे है इस direction में force लगा रहे है इस direction में तो यहाँ पर आपका angle कैसा बन गया 90 degree इसको हम लोग triangle complete कर देंगे इसका right तो यहाँ पर theta क्या हो गया theta is what 90 degree in a last case इस direction में हमको लगाना है या फिस direction में हमारा displacement होने वाला object right और इसके opposite direction में हम लगा रहे है force force हमारा इस direction में है तो यहाँ पर जो angle हो जाएगा altogether वह angle कितना हो जाएगा linear pair है 180 degree so you will get यहाँ पर angle theta is what 180 degree तो अगर मैं यहाँ पर cos theta के जगा पर value 0 put करता हूँ तो cos 0 degree की जो value होती है वो होती है 1 यह आप लोग को आगे में समझ में आएगा जम लोग geometry का trigonometry chapter study करेंगे तब अगर मैं यहाँ पर cos theta की value in place of theta लिखता हू 90 so in case of 90 cos 90 is what the value is 0 value is what 0 and cos in place of theta अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर 180 so you will get cos 1 it is minus 1 so according to the theta as angle we are for theta cos theta the angle is minus 1 0 and minus 1 1 0 minus 1 तो अब देखते हैं आपे value put करके w is equals to हमारे पास में क्या है यहाँ पर f f की value as such s is what displacement cos theta theta क्या है हमारे पास में यहाँ पर 0 और 0 के लिए हमारे पास में क्या होगा 1 तो f into s into 1 तो आपके पास में पूरी value जो रहेंगी वो as such रहेंगी यहाँ पर w is equals to f into s cos angle हमारे पास में theta की value क्या आगई 0 तो आपके पास अंसरिया पर क्या आजाएगा 0 मैं लेटर में लिटता हूँ z e r o 0 at last w is equals to what f into s cos theta की value हमारे पास में cos को ठीक है एक स्टेप बड़ा देता हूँ लिख दिया दो cos theta हमारे पास में किता था 180 चलो यहाँ पर 180 लिख देते 180 की value हमारे पास में कितनी है भी या minus 1 तो हमारा जो value है वो हो जाएगा minus f into s तो इस से हमको sound में आ रही है कि यह value है negative यहां इस condition में दो वाक्डान इस negative negative वाक्डन और अगर हमार अबजेट जो है इसको हम लोग इस डिरेक्शन में डिस्प्लेस करते है और उसमें फोर्स अप्लाई किया जा रहा है परपेंडिक्युलर और परपेंडिक्युलर अपवर्ड और डाउनवर्ड दैन दो वाक्डन इस वाट जीरो यहां पर हमारे क्या रहेगा पॉजीटिव कि वर्ड तो इससे समझ में आता है कि कि किसी भी ऑबजेट के डिस्प्लेस्मेंट के अपोजिट डिरेक्शन में अगर फोर्स लगा होगे तो वह जाएगा निगेटिव वाक्डन जो कि हम इसके पहले अगर डिस्प्लेस्मेंट डिरेक्शन के परपेंडिकुलर अप और डाउन जैसे कि मैं आपकर खड़ा हो मुझे ग्रेविटेक्शन फोर्स मुझे अपनी तरफ कीच रहा है अगर जगस हिल ली रहा हो तो वर्ट डॉन हुआ के नहीं हुआ सो वर्टिकलीय अंपर वर्टिकली डाउन अगर मूवमेंट होटा है फोर्स का यविव्वेएrale किया जाता है दैन यौन वोर्क दन Azopeड और एगर जिस्प्डिक्शन में हमें किसी भी औब्जेट को displace करना उसे डिरेक्शन में पर जांप्या सब्सटीर स्प्लाइं करते